इसी साल 16 जनवरी से दुनिया के सबसे बड़े वैक्सीनेशन ड्राइव की शुरुआत की गई और पहली डोज से लेके आज एक सौ करोड़ डोज पूरी हो चुकी है। हमारे साथ दो महत्वपूर्ण लोग हैं, डॉक्टर राणा ए कपूर, राणा ए के सिंह यहाँ के मेडिकल सुपरिटेंडेंट हैं और दूसरे रमेश रमाकांत सिंह जो यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड हैं RML hospital में। और इन्होंने 16 जनवरी को पहली वैक्स पहली वैक्सीन आरएमएल में रमाकांत सिंह ने ही ली थी और उसके बाद डॉक्टर साहब ने भी उसी दिन वैक्सीन ली थी। डॉक्टर राणा कपूर, डॉक्टर राणा, मैं पहले आपसे बात करना चाहूँगा, चूँकि 16 जनवरी से जब इस देश में वैक्सीनेशन ड्राइव ऑफिशियली शुरू हुई थी तो उस दिन सबके मन में संशय था कि ये वैक्सीन कैसे कारगर होगी, काम करेगी नहीं करेगी। आज 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर गई महज 10 महीनों में, क्या कहेंगे आप?
देखिए, आज का दिन एक बहुत ही बड़ा अहम और मील के पत्थर की तरह है, क्योंकि जहाँ से आगाज़ शुरू हुआ था 16 जनवरी से विश्व के सबसे बड़े टीकाकरण अभियान की, और आज जो 100 करोड़ का आंकड़ा हम लोग पार कर गए हैं, तो ये दोनों का समन्वय जो है, आप अगर पूरे परिदृश्य को अगर देखेंगे तो बड़ा अद्भुत और बहुत ही खुशी प्रदान करने वाला और बड़ा कॉन्फिडेंस प्रदान करने वाला है।
16 जनवरी को जब शुरू हुआ था वैक्सीनेशन ड्राइव, पहली वैक्सीन तो आपके चूँकि कर्मचारी ने ली थी उस समय, आपने भी उस दिन वैक्सीन ली थी, तो क्या आप लोगों के दिमाग में ये बात थी कि महज 10 महीने में हम लोग 100 करोड़ डोजेस का आंकड़ा आंकड़ा पार कर जाएंगे?
देखिए, इतना तो तय है कि अगर इस देश को, देशवासियों को, 130 करोड़ लोगों को कोरोना जैसा बीमारी से महफूज रहना है, बचना है, जिंदा रहना है, तो इस आंकड़ा को या इस आंकड़े की दूरी को हम लोग जितनी जल्दी तय करते या जितनी जल्दी यहाँ से आगे भी बढ़ेंगे तो वही सार्थक होगा। क्योंकि देखिए, जब तक हम लोगों में से हर आदमी सुरक्षित नहीं है इस इस महामारी या इस बीमारी से, तो आप मान करके चलिए कि हम में से फिर कोई सुरक्षित नहीं है। तो ये जो दूरी है, ये जो चढ़ाई थी, ये तो बहुत ही असंभव सा लगने वाला तो है लक्ष्य, लेकिन हम लोग कर गुजरे, अद्भुत है और हम लोग कर भी गुजरे। अब तो प्रत्यक्षम किम प्रमाणम है, अब तो कर ही दिए ना, तो अब तो ये नहीं कह सकते कि मुश्किल था, लेकिन बहुत ही ज़्यादा अहम था। शुरू शुरू में शंकाएं थी, संशयें थी, लोग हमसे पूछते थे, हम बोले भाई देखो हम तो आज लगाएंगे। असल में है क्या ना कि पहला दिन जब आप हम जब अपने अपने संस्था में जब टीकाकरण अभियान की शुरुआत हम कर रहे हैं तो हमारे साथ एक लाचारी थी। एक बार हम टीका लगवा लिए तो कम से कम आधा घंटा ऑब्जर्वेशन में हमको बैठना रहता, तो वो आधा घंटा जो है ना, मैं बंदोबस्त से अलग हो गया होता। तो यही कारण है कि मैं सबसे पहला टीका अपनी संस्था में नहीं लिया। तो आ, और जब भी लोग कहते थे कि नहीं इसमें ऐसे, हम बोले एक बात बताइए साहब, ये जो वैक्सीन है ये कहीं से कोई पानी उठा करके थोड़ी ना इंजेक्शन लगा रहा है, लेबोरेटरी में बना है, दिन रात 24 घंटे साइंटिस्ट लगे हुए हैं, बने हुए हैं, इमरजेंसी ऑथराइजेशन मिला है। अब उसके बाद जो शंका, संशय, वो मुनासिब नहीं था। लेकिन हर चीज़ का फ़ायदा है, हर चीज़ का नुकसान है। वो दौर था जबकि ये जो सोशल मीडिया में थोड़ा सा लोगों को भ्रमित किया है, लेकिन फिर धीरे धीरे करके शक के बादल फटते चले गए और हम 100 करोड़ का आंकड़ा आज क्रॉस कर गए।
बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है रमाकांत सिंह जी से बात करना। रमाकांत जी यहाँ पे सिक्योरिटी में हैं, सुरक्षा प्रदान करते हैं लोगों को। रमाकांत जी, पहले तो आपको बहुत बधाई कि जब वैक्सीनेशन ड्राइव शुरू हुई तो आप पहले व्यक्ति ऐसे थे जिन्होंने वैक्सीन लेने की हिम्मत जुटाई, क्योंकि उस समय तक लोगों के मन में संशय, आपके मन में भी संशय था?
जी, मेरे मन में भी संशय था कि मतलब डर था, लेकिन फिर भी ये सब डर को देखते हुए आज मैं बहुत खुश हूँ कि हमारे साथी रमेश भाई से हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी मिले और बात किए और मैं बहुत खुश हूँ कि मैं अपने RML hospital के ए के राणा सर सुपरिटेंडेंट साहब के साथ खड़े होकर के मैं न्यूज़ चैनल पे बात कर रहा हूँ और हम मैं अपने एस I S security के जो ए, मालिक हैं ए के सिन्हा जी, उनको भी बहुत बधाई दूंगा कि मैं RML hospital में सिक्योरिटी प्रदान करता हूं और वैक्सीन का डोज, पहला डोज लिया मैंने और अब दूसरा भी लिया ले, और कोरोना काल के दौरान काफ़ी मेहनत करके रास्ते में साइकिल से जाना, साइकिल से आना, कभी साइकिल पंक्चर हो जाए तो पैदल जाना, और उस समय RML hospital में सिर्फ मतलब स्टाफ।
आपके मन में कभी था ऐसा कि इतनी जल्दी सौ, हमारे जैसे सौ करोड़ लोगों को डोज लग जाएगी?
मन में था वैसे तो मतलब करना ही था कि इतनी जल्दी अगर वैक्सीन तैयार नहीं होता तो इतने लोगों का जान बचता नहीं। ये मैं अपने माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत बधाई दूंगा कि ये इतना बड़ा लक्ष्य वो पार कर गए और इतने मतलब पब्लिक का जान बचाए और इसे मैं बहुत खुश हूँ। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ। Thank you.
धन्यवाद। रमाकांत सिंह जी हैं, ये एस I S security में यहाँ काम करते हैं और सिक्योरिटी प्रदान करते हैं। 16 जनवरी को जब देश में ऑफिशियली वैक्सीन वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई थी और दिल्ली के चार अस्पतालों में वैक्सीनेशन सेंटर बनाए गए थे, जिसमें आरएमएल भी एक था, आरएमएल एम्स और जो दूसरे दो अस्पताल थे उनमें आरएमएल एक, एक था और आरएमएल में जो सबसे पहला डोज किसी व्यक्ति ने लिया था तो रमाकांत सिंह ही वो व्यक्ति थे। संशय ज़रूर था, लेकिन एक विश्वास था कि चूंकि डॉक्टरों ने इसे तैयार किया है, रिसर्च करने के बाद ये वैक्सीन तैयार हुई, तो वो संशय खत्म करके इन्होंने पहली डोज ली थी और उसी दिन डॉक्टर राणा ए के सिंह जी ने भी अपनी डोज ली थी और आज वो वैक्सीनेशन का जो आंकड़ा है 100 करोड़ के ऊपर निकल गया है। कैमरामैन राजेश के साथ Neeraj Pandey, ABP news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।